हेलो फ्रेंड्स वेलकम इन आवर निव वीडियो लेट्स स्टार्ट फैक्ट नमर 11 क्या आपको पता है कि फेस्बुक हर रोज पांच लाख यूजर को एड करता है पांच लाख यूजर यानी हर मिनट चार सो यूजर यानी हर सेकेंड छे यूजर मतलब अड़े फिर छे फिर छे और अभी फिर छे डाट्स ग्रेट ब्रो फैक्ट नमर 10 हम लोग परते हैं न ए बी सी डी लेकिन कि आपको पता है कि यूजर वह पूरे अलफाबेट में सबसे कॉमन लेटर है यानी वह इंग्लिश लैंगवेज का सबसे ज्यादा यूज होने वाला लेटर है फैक प्रेट के लिए बहुत आनिकारक है इसे अल्कोहिक ड्रिंग की केट्वरी में रखा गया है लेकिन क्या आपको पता है कि रोशियन लोग 2011 से पहले इससे सॉफ ब्रिंग की केट्वरी में रखतेते थे बीर और सॉफट ड्रिंग वाट इस देस प्रो फैक्ट नमर 8 क्या आ नोखा है ना हमारा शरीर. Fact No.7 क्या आपको पता है कि फिलिप्तिन्स में कैसा स्कूल है जिसके पूड़े वाल का पूड़े बीलिडिंग का जो कन्स्रुक्शन है वो सौफ ड्रिंक के बोटल से बनाया गया है सौफ ड्रिंक के बोटल से वाउ सो amazing fact number 6 कि आपको पता है कि पूर्त गाल में डेक इंक से लिखना ृड इंडा माना जाता है रूड यहनी अभद्र माना जाता है Melna पता है हुम्हीं के यह दो ही दुनिया में part number four आप सभी लोग आईफिल टावर के बाड़े में तो जानते ही होंगे तो fact यह है कि आईफिल टावर की लंबाई summer season में चेंच बड़ जाती है इसके पीछे रीज़न यह है कि उसका जो base होता है उसका जो metal का base होता है जिससे वो बना होता है वो समण में heat होने के कारण expand होता है क्योंकि वो एक metal है इसलिए heat होने के कारण वो expand होता है जिसके कारण अइफिल टावर की लंबाई जो है वो 6 इंच तक बढ़ जाती है Fact Number 3 क्या आपको पता है कि जो शार्क होते हैं शार्क बड़े बड़े नोकीले नातो वाले शार्क उनका जो evolution हुआ वो trees यानि पेड से भी पहले हुआ यानि वो इस दुनिया में trees से भी पहले आए पेड से भी पहले आए इस दुनिया में Fact Number 2 आप में से कई लोग बीच पे जाने के सौखीन होंगे और हो भी क्यों ना बीच इतनी amazing जगह है ही लेकिन क्या आपको पता है कि Australia में 10,000 beaches हैं जी हाँ दोस्तों 10,000 beaches यानि कि अगर आप हर दिन एक नए beach पे जाओ हर रोज एक में बीच पे जाओ कभी आपको Australia के पूरे beaches घूमने में 27 साल लग जाएंगे 27 years वाव that's amazing Fact Number 1 सभी लोग जानते हैं कि वो जो हाई हील्स होती है लंबी-लंबी हील्स सैंडल में उनका प्रेयोग लड़किया करती है लेकिन क्या आपको पता है कि Asian time में high heels को invent किया गया था men's के यूज के लिए वाव लड़कों के यूज के लिए high heels amazing ओके friends हम मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ thanks for watching और हाँ like share और subscribe करना मत भूलिएगा और हाँ बेल आइकन को भी दबाना मत भूलिएगा जिसे आपको हमारे नए वीडियो के जानकाड़ी मिलते रही कि अपने तू कर दो कर दो कि अपने कर दो सकती है